हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। एक्चुअली मैंने पिछले दिन विनर ऑफ the day का जो नाम की अनाउंसमेंट तो करी, बट उनके फ़ोटो लगाना भूल गया। तो सबसे पहले यहां पे आप उनकी इमेजेस देख सकते हो जिन्होंने बिल्कुल सही सही आंसर करा है पिछले क्वेश्चन ऑफ the day का। तो चलिए इन सारे लोगों को टोकरी भर के बधाई। इसी तरह से आप भी अपना नाम यहाँ पे देख सकते हो। क्वेश्चन ऑफ the day जो वीडियो के सबसे लास्ट में पूछा जाता है उसका आंसर आपको करना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और कोशिश करेंगे हम लोग चीज़ों को ज़्यादा से ज़्यादा समझने की। तो देखिए पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, India first sports abbreviation centre का जो है कहाँ पे ये स्टार्ट किया गया है, आपको ये बताना है। पुणे में, अहमदाबाद में, हैदराबाद में या न्यू दिल्ली में। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा आप यहाँ से देख सकते हो। और ये कौन है? ये है किरण रिजिजू। और किरण रिजिजू ने ही जो है first sports abbreviation centre Gujarat में खोला है। एक बात और मैं बता दूं, पहले स्पोर्ट्स मिनिस्टर किरण रिजिजू हुआ करते थे, लेकिन अब भी जो है राइट now मैं अक्टूबर की आपको जो है करंट अफेयर्स पढ़ा रहा हूं, तो किरण रिजिजू अब नहीं है, अब हैं अनुराग ठाकुर। अनुराग सिंह ठाकुर जो है अब नए स्पोर्ट्स और युवा यूथ मिनिस्टर हैं, याद रखिएगा इस बात को। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन वगैरह दबा दो। देखो अगर आप पढ़ाई करके यहाँ से जाते हो तो लोग क्या कहेंगे, सब्सक्राइब नहीं किया आपने तो लोगों की तो कम से कम मान लो। तो चलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन दबा देना, घंटी बंटी दबा दिया करो आप लोग। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। When is world day for the farmed animal observe? तो देखिए विश्व कृषि दिवस कब मनाया जाता है, कुल मिलाकर बात ये पूछा गया है। एक अक्टूबर, दो अक्टूबर, तीन अक्टूबर। देखिए मैंने कल बताया था कि एक अक्टूबर को ना जो वर्ल्ड में ओल्ड पीपल है, ओल्ड पर्सन है, उनके लिए एक अक्टूबर को डेडिकेट किया गया है कि एक अक्टूबर उनके लिए सेलिब्रेट किया जाएगा, यूनेस्को के द्वारा उन्हें सेलिब्रेट किया जाता है। तो देखिए विश्व कृषि दिवस कब मनाया जाता है, तो देखिए यहाँ पे आपको दिखेगा विश्व कृषि दिवस जो है यहाँ पे यूनाइटेड टू सेव लाइफ्स। तो देखिए यहाँ पे ये बातें लिखी गई है, मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये जो है ना सेकेंड अक्टूबर को मनाया जाता है। और सेकेंड अक्टूबर को देखिए दो महान इंसान का जन्म हुआ था, एक तो महात्मा गांधी हैं सबसे पहले, दूसरे हमारे लाल बहादुर शास्त्री का भी जन्म जो है दो अक्टूबर को हुआ था। याद रखिएगा ताशकंद जो समझौता हुआ था ना, वो ट्रेटरी हुई थी पाकिस्तान के साथ, तो उसके बाद वहीं पे उनकी जो है हत्या हो गई थी या मृत्यु हो गई थी, अभी तक पता नहीं चल पाया लाल बहादुर शास्त्री के बारे में। तो दो अक्टूबर को उनका भी जन्मतिथि होता है। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। Which of the following social media company has recently launched creator education program? देखिए क्रिएटर एजुकेशन प्रोग्राम किसने शुरुआत करी है, फेसबुक ने, ट्विटर ने, स्नैपचैट ने या बिंग ने? तो देखिए ये क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है और मुझे लगता है ये फेसबुक ही होना चाहिए, बिल्कुल वही है। Facebook launched its largest creator education program in India. तो देखिए फेसबुक ने क्या करी है, अनाउंसमेंट करी है क्रिएटर डे एजुकेशन इंडिया की। और देखिए फेसबुक की एक हमेशा से पॉलिसी रही है कि ये डेटा बेचकर पैसे कमाते हैं। तो फेसबुक पे आप लोगों से रिक्वेस्ट है, कम से कम डेटा दें, अपने प्रोफाइल को लॉक करके रखें। बट लॉक करने से क्या होगा, फिर भी आप कुछ ना कुछ वहाँ पे डालोगे, फेसबुक उसे क्या करेगा, कंपनी को बेच देगा। तो इस बात का खास ख्याल रखें, अपनी कम से कम पर्सनल चीज़ें सोशल मीडिया पर शेयर करा करें आप। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। उससे पहले आप सारे लोगों से कोई एक चीज़ बतानी है, आई I mean mean एक नोटिस बतानी है। जो आर्मी स्कूल की तैयारी में लगे हैं, 499 का एक छोटा सा ट्रांजैक्शन करेंगे, आपको मेरे हैंड रिटन नोट्स मिल जाएंगे, जो कि आखिरी महीने की तैयारी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। तो अगर आप नोट्स परचेज करना चाहते हो तो यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर मेल कर लीजिए। If you are on Instagram then do follow me at the rate I Mithun Singh. Question paper सौ रुपये में आपको प्रीवियस ईयर पेपर मिल जाएंगे। तो चलिए देखते हैं what is the total outlay for the Amrit 2.0 mission. देखिए अमृत 2.0 मिशन शुरुआत करी गई है, इसका कुल खर्च कितना आएगा आपको ये बताना है। तो देखिए अमृत 2.0 का क्या मतलब है, क्या है मिशन अमृत 2.0। तो यहाँ से आप देखिए, PM Modi launches Swachh Bharat mission urban 2.0 and Amrit 2.0। Amrit 2.0 में क्या किया जाएगा, वाटर सिक्योरिटी दी जाएगी, लोगों को पानी पहुंचाया जाएगा। तो इसके लिए टोटल जो कॉस्ट आएगी वो कितनी आएगी। तो देखिए गार्बेज फ्री, वाटर सिक्योरिटी, ये बहुत फंडामेंटल चीज़ें हैं जो हर इंसान के पास होनी चाहिए। आपके घर के आगे कचरा ना हो, आपके नल में पानी आ जाए, बिजली आ जाए, सड़क हो जाए, सरकार का यही काम है। सरकार आपके पास आपको बहुत सारे पैसा दे देगी, सरकार का ये काम कतई नहीं होता है कि आपके अकाउंट में चावल आ जाए, धान आ जाए। वो गरीब लोगों के लिए ज़रूरी है, लेकिन ये सब काम सरकार का नहीं है। सरकार का काम मुख्य होता है to build road, to build you know, to organize the better way. तो शहर को साफ करना बेहतरीन, ये सब काम बेहतरीन रूप से करना सरकार का मेन काम होता है। लाइब्रेरी तैयार कर देना जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का फ़ायदा हो। तो इन चीज़ों को आप यहाँ से देख सकते हो। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। देखिए, who is appointed as the new MD and CEO of rating agency C R I S L S I L. तो देखिए C R I S I L जो इंस्टीट्यूट है, इसका जो है एमडी किसे नियुक्त किया गया है? आकाश साहनी, चिन्नी कृष्णी, सी के रंगनाथन, अमीश मेहता। तो इसका जो राइट आंसर होगा, आपको यहाँ से इमेज दिख रही होगी एक इंसान की, और ये इंसान है अमीश मेहता। जी हाँ, अमीश से नाम मुझे याद आया, एक राइटर है अमीश त्रिपाठी। उनकी अगर कोई किताब की नाम आप लिख सको नीचे तो बड़ा अच्छा लगेगा मुझे। मैंने उनकी छः सात किताबें पढ़ रखी है और इंडिया पे उन्होंने एक बुक लिखी थी, वो तो बहुत ही कमाल की बुक थी, तो आप उसे भी पढ़ सकते हो। आगे बढ़ेंगे।
NABARD has approved a credit scheme for yak rearing in which city. तो देखिए याक एक जानवर होता है, उसको पालने के लिए ना लोन देना शुरुआत किया है नाबार्ड ने। नाबार्ड आपको पता ही है एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए जो है ये काम करता है। तो उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश या मध्य प्रदेश में। तो देखिए जहाँ तक आंसर है मुझे लग रहा है कि ये आंसर होना चाहिए कहाँ पे, सिक्किम के पास आसपास होना चाहिए, बट हम लोग देख लेंगे इसे। नाबार्ड अप्रूव्स, देखिए यहाँ पे उन्होंने फार्म याक फार्मिंग के लिए जो है लोन देना शुरू किया है और ये इन्होंने शुरू करा है कहाँ पे, तो देखिए सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट का नाम मैं आपको दिखा दूँ। यहाँ पे देखोगे केमोंग डिस्ट्रिक्ट से इन्होंने यह शुरू किया है और केमोंग डिस्ट्रिक्ट कहाँ है मैं थोड़ा सा देख लेता हूँ, वेट ए मिनट। ओ नहीं, ये तो मिला नहीं, लगता है कोल्ड कॉफ़ी कुछ ज़्यादा ही असर कर गई, यहाँ पे नहीं है। आप इसे जो है गूगल पे सर्च कर लेना या फिर मैं वीडियो एडिटिंग करते समय इसका जो है आंसर मैं एडिट करके आपको डाल दूंगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Who is the president of US India Business Council? तो देखिए यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल के जो प्रेसिडेंट हैं वो कौन है, आपको ये बताना है। देविका सिंह, रयान मिलर, संदीप मैनी या निशा देसाई बिस्वाल। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ना, आप यहाँ से देख सकते हो एक इमेज और निशा देसाई जी का यहाँ पे आपको फोटो दिखेगा और यहाँ पे इंडिया और यूएस का फ्लैग भी आपको साथ में दिखेगा। तो करेक्ट आंसर क्या हो गया, Nisha Desai Biswal is the right answer. Answer आपका होगा कौन सा, बिल्कुल डी के साथ आपको जाना था। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, India based doctor Rukmani Banerjee and which country based professor Eric. देखिए आपको बस ये बताना है यूरिक हनुसेक जो हैं have been honoured with the 21, देखिए इन्हें जो है येदान अवार्ड मिला हुआ है इन दोनों लोगों को। तो ये जो है आपको बस ये बताना है ये जो प्रोफेसर इरिक हेनुसेक हैं ये किस कंट्री के हैं, ब्रिटेन के हैं, जापान के हैं, अमेरिका के हैं या ऑस्ट्रेलिया के हैं। तो देखिए यहाँ पे जो आपको राइट आंसर दिखेगा ना, तो देखिए ये प्रथम है, ये प्रथम शुरुआत करी गई थी और ये जो आपको दिखेगा ना यहाँ पे आप जब पढ़ोगे अच्छे से तो आप आंसर अपना निकाल पाओगे। तो मैं आप लोगों के लिए देख लेता हूँ कि इसका जो करेक्ट आंसर है वो क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे जो है ना हांगकांग में ये फाउंडेशन शुरुआत करी गई थी। तो देखिए हांगकांग में आंसर में नहीं है, मैं एक बार और देख लेता हूँ ताकि आपको चीज़ों को बिल्कुल स्पष्ट रूप से दिखाया जा सके एंड जो है चीज़ों को बताया जा सके। तो देख लेता हूँ मैं एक बार, one more thing, no I can't find it, oh sorry yes, यहाँ पे आप देख सकते हो यूएस, यूएस यानी कि America is the right answer. तो आपका यहाँ पे देखिए अमेरिका क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। Who has been appointed as the brand ambassador of the national बास्केटबॉल, देखिए N B A, N B A जो है नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन है, और इंडिया के लिए किसे ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है? आमिर खान, अक्षय कुमार, रणवीर सिंह या शाहरुख खान। तो देखिए ये जो राइट आंसर आपको यहाँ पे दिखेगा कौन है ये? ये है रणवीर सिंह, और यहाँ पे आपको उनकी इमेज दिखाई पड़ रही होगी। एन बी ए इंडिया में ने इनको क्या किया है, अपना ब्रांड एम्बेसडर चुना है। तो चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, आपसे पूछा गया है वर्ल्ड स्माइली डे कब मनाया जाता है। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप सारे लोग मुस्कुराएं अपने जीवन में। तो इसका जो राइट आंसर होगा ना, आप यहाँ से देख सकते हो, हैप्पी वर्ल्ड स्माइल डे 2021 जो है फर्स्ट फ्राइडे को ऑब्जर्व किया जाएगा अक्टूबर में। तो फर्स्ट यानी कि पहला जो फ्राइडे होगा वो मनाया जाएगा, यानी कि ए ही इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे और आ गई है पॉइंट, बारी आ गई है quick points of the day की। तो देखिए क्विक पॉइंट्स, क्विक जो पॉइंट्स है ना वो हम लोग देख लेते हैं। Recently U S I B C will present the global leadership award to whom. तो देखिए Shiv Nadar is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, who has been honoured with the land for life award by the government of Rajasthan. तो देखिए राजस्थान के द्वारा जो है ना श्याम सुंदर जैनी को दिया गया है ये अवार्ड। आगे बढ़ेंगे, who has recently written the new book my life in full work family and our future. तो इंदिरा न्यू न्यू जो ने है ये बुक लिखा था। तो देखिए ये बुक से रिलेटेड एक क्वेश्चन है, इसे आप प्लीज़ नोट डाउन कर लीजिएगा पेन पेपर पे। और जिन्होंने नोट्स परचेस किया है वो मुझसे सारे पीडीएफ जो है फ्री के, उन्हें मेरा व्हाट्सएप नंबर पता है, वो ले सकते हैं सारे करंट अफेयर्स के पीडीएफ और अपनी तैयारी को जारी रख सकते हैं। तो चलिए क्वेश्चन ऑफ द डे में पूछ लेता हूँ आप लोगों से। आज बहुत ही आसान क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, आपको बस ये आंसर करना है, भारत के पहले होम मिनिस्टर कौन थे? पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, भारत के पहले होम मिनिस्टर कौन थे? दूसरा क्वेश्चन आपके सामने ये पूछा जाएगा, भारत के पहले लॉ मिनिस्टर कौन थे? कमेंट करके ये दोनों क्वेश्चन का आंसर आप लोग करेंगे तो अगले दिन आपका नाम जरूर आएगा वीडियो में। तो चलिए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, शेयर भी कर देना है वीडियो को। Thank you so much for watching this video, have a good day.